हेलो बच्चो कैसे हैं सब लोग a very good evening to all of you I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे और fit and find होंगे अपने अपने घरों में और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे क्योंकि यह नया सेशन स्टार्ट हुआ है तो I hope सभी लोग अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंग तो बच्चे मैं भारती लेकर आई हूँ आपके लिए class 8 की series जिसमें हम अपना first topic first chapter discuss कर रहे है बच्चे rational numbers और one by one इसमें हम सारे topics discuss करेंगे तो यह है बच्चे आपकी doubtnut की live class जिसमें मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ और हमारा यह topic चल रहा है rational numbers जिसमें आज rational numbers की class number 7 ठीक है तो previous six classes में हमने already काफी सारे topics discuss कर लिए है तो जो last class का topic था हमारा that was division of rational numbers और उसी की आज हमें कुछ properties discuss करनी है बच्चे और कुछ questions discuss करने है based on multiplication of rational numbers and division of rational numbers तो चल यह start करते हैं अपना topic बट उससे पहले बच्चे chapter progress में देख लिते हैं हमने कौन-कौन से topic कर लिये हैं तो बच्चे बात करें introduction की तो यह topic हमारा हो गया है the types and properties of rational number this is also done third one is comparison of rational number comparison भी हमने कर लिया है बच्चे fourth one is addition and subtraction of rational number यह भी हमारा हो गया है topic these are the properties of rational number जैसे कि हमने discuss करें closure property, associative property यह सारी वही properties हैं तो multiplication वाला भी हमने कल ही खतम किया था और अभी जो हमारा recent topic चल रहा है बच्चे वो है division of rational numbers तो इसी की properties हम आज discuss करने वाले हैं और इसी पे based कुछ questions करेंगे तो चलिए start करते हैं बच्चे बट उससे पहले आ रहा है आपके लिए एक quiz तो quiz के लिए सभी बच्चे ready हो जाएंगे copy pencil के साथ और सभी बच्चे अच्छे से answer करेंगे क्योंकि बच्चे ये quiz जो होता है आपका previous classes पर जो की already हम आपको concept बता चुके हैं उसी पे based होता है तो अगर आपने पिछली class का concept अच्छे से सीखा है तो आप quiz को बहुत अच्छे से कर पाएंगे और बहुत अच्छे marks आएंगे आपके तो चलिए बच्चे start करते हैं और ये आ रहा है quiz का question number one जिसमें बताया जा रहा है कि that what should be added to minus 5 by 7 to get minus 2 by 3 बच्चे आप अगर minus 5 by 7 में क्या चीज़ एड़ करेंगे कि आपको minus 2 by 3 sum मिल जाए ठीक है तो मैंने आपको एक छोटा सा concept भी बताया था बच्चे जिसमें अगर आपको sum दिया हो और उसमें से एक number दिया हो तब आपको क्या करना है difference दिया हो तब क्या करना है first number निकालना है second number निकालना है तो सेम उसी तरीके से ये करेंगे question number 2 पे चलते हैं बच्चे question number 2 कह रहा है the product of two numbers is minus 16 by 35 and if one of the numbers is minus 15 by 14 then find the other one तो दो numbers का product आपको means multiplication आपको दिया हुआ है दो numbers का और उन दोनों numbers में से एक number आपको already given है तो दूसरा number आपको find करना है बच्चे तो simple सा है ये आप थोड़ा सा ध्यान से करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा question number 3 पे चलते हैं बच्चे question number 3 में simply आपको division property लगाने है simply divide करना है जो की previous class में हमने last में discuss किया था कि अगर दो rational numbers divide होते हैं तो हम उनको multiply के sign में change करके reciprocate करके second number को कैसे उनका division means quotient find करते हैं ठीक है तो same उसी type से ये question करना है I hope आप सभी बच्चे अच्छे से ये questions try कर रहे होंगे और सभी अच्छे से सही-सही answers mark कर रहे होंगे तो चलिए बच्चे देखते हैं किस बच्चे ने कितने answers सही किये है और किस के कितने answers गलत हुए है तो चलिए start करते हैं discuss करने questions तो पहला question है बच्चे what should be added to minus 5 by 7 तो minus 5 by 7 में let us suppose हम x add कर लेते हैं तो हमें क्या result मिलेगा बच्चे minus 2 by 3 मिलेगा result अब हमें simply किसकी value find करनी है x की ठीक है तो x की value find करने के लिए simply आपको check करना है कि x के साथ इस number का क्या relation है x के साथ ये number क्या हो रहा है बच्चे यहाँ पर देखिए simply आप इसको ऐसे लिख सकते हैं x minus 5 by 7 is equals to minus 2 by 3 x के साथ ये क्या हो रहा है बच्चे subtract हो रहा है तो जब हम इसको दूसरे side पे means RHS में transfer करेंगे तो ये digit क्या हो जाएगी बच्चे plus हो जाएगी sign change हो जाएगा इसका तो minus 2 by 3 plus 5 by 7 ठीके तो simply आप क्या कर देंगे बच्चे simply आप इसको solve कर लीजिए तो 3 and 7 का LCM आ जाएगा यहाँ पर 21 and जब भी denominators different होते हैं means अगर उनका HCF 1 होता है तो उस case में हम numerator से उनको multiply कर देते हैं cross multiply तो minus 2 multiply होगा 7 से and 5 multiply होगा बच्चे 3 से तो यहाँ पे आपके पास answer आएगा minus 14 plus 15 by 21 which is equals to 1 by 21 और यह है आपका option number C तो option C हो जाएगा बच्चे right answer एक trick और बताई थी मैंने आपको जब हम addition वाली properties के बाद उसके questions practice कर रहे थे तब कि जब भी आपको दो numbers का sum given हो और उसमें से एक number given हो तो simply आपको क्या करना है आपको sum में से वो number को subtract कर देना है तो sum कितना है बच्चे minus 2 by 3 then minus और number क्या है minus 5 by 7 तो minus 2 by 3 minus minus will become plus 5 by 7 तो यही same चीज आपके पास आजाएगी बच्चे और इसको solve करके हमारे पास answer क्या आएगा 1 by 21 ठीक है चलिए I hope आप सभी को यह clear होगा और सभी का answer सही आया होगा चलिए बच्चे next question discuss कर लेते हैं next question में यह बात कर रहा है the product of two numbers तो suppose two numbers let us suppose two rational numbers are A and B A और B हमने दो rational numbers let कर लिए इनका product हमें दिया हुआ है minus 16 by 35 और इन दोनों में से एक rational number है minus 15 by 14 तो चलिए minus 15 by 14 को हमने A let कर लिया into B तो product के case में तो बच्चे कुछ भी नहीं करना आपको simple resultant से जो result आया है आपका means product जो है product को आपको divide कर देना है किसे number से तो simply जो यह यहाँ पर multiply हो रहा है तो यह number इदर जब आएगा तो यह क्या हो जाएगा divide हो जाएगा minus 15 by 14 अब simply आप क्या करेंगे divide को sign को multiply में change करेंगे और जो यह second number है इसको कर देंगे reciprocate क्या कर देंगे बच्चे reciprocate means यह हो जाएगा minus 14 by 15 क्या हो जाएगा minus 14 by 15 then minus minus will become plus और यहाँ से हमारे पास 14 and 35 7 के table से cancel हो जाएगे 7 to the 14 and 7 5 the 35 and 16 and 15 आपके same table में नहीं आते हैं तो अब simply हम इनको multiply कर देंगे तो numerator को आप numerator से multiply कर दीजे and denominator को denominator से तो 16 to the 32 and 5 into 15 will become 75 तो जो second number आएगा बच्चे वो आएगा हमारे पास 32 by 75 which is option C तो option C होगा right answer ठीक है चलिए next question में move करते हैं next question में simply आपको divide करना है quotient find करना है अभी जो हमने rule पिछले question में apply किया है वही same आपको इसमें apply करना है means division को आपको convert कर देना है multiplication sign में और जो second number है उसको आपको reciprocate कर देना है reciprocate means reciprocal means आपको numerator को denominator बना देना है और denominator को numerator और minus अगर sign है तो वो as it is रहेगा ठीक है तो simple हम minus 5 by 6 और division को same multiply में change कर दिया और इस number को हमने reciprocate कर दिया means minus 3 by 2 तो ये हमारे पास देखिए numerator और denominator ऐसे जब cross में होते है तो वो cancel हो सकते है और numerator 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 cancel नहीं होगा multiply होगा denominator denominator multiply होगा लेकिन अगर numerator denominator है वो हमेशा cancel हो सकते है तो यहाँ पर अगर हम check करें तो 3 से ये 6 cancel हो रहा है 3 1 जा 3 2 जा minus से minus cancel हो गया तो बच्चे यहाँ पे answer आया 5 by 4 और 5 by 4 है आपका option number 2 that is B option जो है वो right answer है ठीक है I hope आप सभी के answer सही आये होंगे and सभी बच्चों ने इसको बहुत अच्छे से enjoy किया होगा तो बच्चे आगे बढ़ने से पहले एक announcement करना चाती हूँ कि जो आपके घर में कोई आपके बड़े भाई बैंड हो या कोई friends हो जो class 8 को पास करके class 9 में अभी गए है तो बच्चे उन बच्चों के लिए एक VIP course English medium का चल रहा है यहाँ पर जिसमें उनको सारे subjects की सारे subjects यहाँ पर पढ़ाये जाएंगे बच्चे तो कोई भी आपके friends या आपके बड़े भाई बैंड इस course को join करने में अगर interested है तो प्लीज आपकी screen पर एक poll show हो रहा होगा उसमें आप अपना answer आप उसमें बता दीजिए कि क्या आप interested है यह course join करने में या नहीं चलिए बच्चे तो start करते हैं आज का topic और आज हमें पढ़ना है division of numbers and कुछ practice questions करने हैं जो की base होंगे हमारे किस पे multiplication of rational numbers और जो आज हम करने division of rational numbers पे बट उससे पहले हम कुछ properties है जो rational numbers की division के लिए है वो discuss कर लेते हैं तो क्या-क्या properties है बच्चे देखिए सबसे पहले आती है बच्चे closure property क्या कहती है closure property क्या कहती है कि अगर आप दो rational numbers को divide करते हो तो resultant जो होगा it means जो quotient होगा वो भी क्या होना चीए rational number होना चीए बट जरूरी नहीं है ऐसा possible हो क्यूं क्यूंकि बाकी सारे numbers के लिए तो यह possible है बट 0 के लिए possible नहीं है क्यूंकि 0 भी एक rational number है तो यह थोड़ा सा dicey situation हो गया है it means यह closure property follow तो करेगी but with a certain condition तो condition के साथ यह follow करेगी अगर हम मतलब जैसे multiplication या addition में हम बोलते थे न कि closure property holds true for addition या multiplication वैसे नहीं बोल सकते क्योंकि सारे numbers के लिए follow नहीं करेगी 0 के लिए यह follow नहीं करती है क्योंकि तो चलिए इसको लिख लेते हैं that rational numbers rational numbers are not closed under division division के under rational numbers close नहीं होते हैं क्यों reason क्या है बच्चे इसका because because division by 0 division by 0 is not defined या not allowed ठीक है not allowed भी लिख सकते हो आप और not defined भी लिख सकते हो यह चीज में आपको बार बार बता रही हूं बच्चे कि जब भी आप किसी चीज को 0 से divide करते हो तो आपको result नहीं मिलता तो आपको जो term मिलती है वो क्या होती है undefined और 0 itself is a rational number और 0 खुद भी एक rational number है तो इसी वज़े से यह जो if we exclude 0 अगर हम 0 को exclude कर देते हैं then it will follow it will it will hold true it will hold true for all rational numbers for all rational numbers लेकिन अगर हम 0 को exclude कर देते हैं 0 को हटा देते हैं अगर तब ये property सारे rational numbers के लिए applicable है ठीक है तो चलिए इसी पे based हम एक simple सा example कर लेते हैं बच्चे simple example है यहाँ पर that 5 by 11 divided by minus 2 by 3 तो simple division है इसको तो हम simple करेंगे 5 by 11 division sign को हमने multiply में change कर दिया और ये जो term है minus 2 by 3 इसको हमने change कर लिया reciprocate कर लिया तो ये cancel तो नहीं होगा तो simple यहाँ पर minus 15 by 22 answer आ जाएगा simple division है ठीक है चलिए second law क्या कहता है बच्चे second law कहता है commutative law क्या होता है बच्चे commutative law कहता है कि अगर मैं एक दो numbers को divide करने हूँ सिफ if a is divisible by b then b is also divisible by a तो ये कहता है commutative law बट ऐसा true तो नहीं होता अगर आप four को two से divide करते हो तो वो पूरा divide हो जाते है लेकिन अगर आप two को four से divide करोगे तो वो तो पूरा divide नहीं होगा तो means commutative law follow नहीं होता under division तो simply लिख लेते हैं हम इसको that rational numbers rational numbers does not show rational numbers does not show commutative commutative property under division division के under commutative property ये show नहीं करता है क्यूं? क्यूंकि if a and b are rational numbers if a and b are two rational numbers then a divided by b is not equals to b divided by a अगर a को मैं b से divide करती हूँ तो वो equal नहीं होगा कि b भी a से divide हो जाए ठीके बच्चे? जैसे कि अगर हम बात करें example की तो suppose अगर मैं 2 by 5 को divide करती हूँ 3 by 7 से ठीके है? तो 2 by 5 means ये a हो गया ये b है हमारे पास तो हमने divide किया 2 by 5 into 7 by 3 तो ये आगया हमारे पास 14 by 15 आंसर अब आप b को divide करेंगे a से अब ये b है ये a है तो यहाँ पे हमारे पास 3 by 7 into 5 by 2 तो आंसर हो जाएगा बच्चे 15 by 14 और ये दोनों आंसर सेम नहीं है not same ठीके इसी लिए commutative law जो है वो follow नहीं करता division को ठीके division में वो follow नहीं होता does not applicable in division division में applicable नहीं है ठीके बच्चे चलिए property number 3 आती है हमारे पास associative law associative law क्या कहता है बच्चे associative law जो होता है वो 3 rational numbers के लिए होता है जैसे कि अभी तक हमने closure property discuss की है commutative property discuss की है ये दोनों हमारे पास 2 rational numbers के लिए थे बट associative law होता है 3 rational numbers के लिए और ये भी वैसे follow नहीं करता है क्यों नहीं करता है ये चीज हम देखेंगे तो चलिए पहले इसको लिख लेते हैं associative law does not follow does not hold true for division division के लिए ये true नहीं है क्यों नहीं है because if a, b and c are any three rational numbers अगर a, b और c तीन rational numbers हैं और अगर आप इनकी grouping करते हो a divided by b divided by c ठीक है simple हम लिख लेते हैं पहले a divided by b divided by c यहाँ पे अपने last two को group किया यहाँ पे first two को और ये equal नहीं आएगा बच्चे ठीक है तो ये equal नहीं आता है ये चीज हम अभी example के through समझते हैं कि क्यों नहीं आता है equal तो देखिए चलिए एक example लेते हैं one by five divided by one by six divided by one by seven ठीक है यहाँ पे यह है a यह है b और यह है c तो चलिए देखते हैं क्या आता है result यहाँ से तो बच्चे देखिए one by five तो according to board mass rule board mass rule के according हम सबसे पहले bracket solve करेंगे तो bracket में है हमारे पास one by six divided by one by seven तो इसको जब हमने solve किया तो यहाँ पर हमारे पास आया one by six into seven by one तो one by five divided by seven by six और जब इसको further हमने divide किया तो one by five into six by seven ठीक है बच्चे तो यहाँ पर आया six by thirty five यह answer आ गया अगर यही same answer हमारा grouping change करने पर भी आ जाता है तो तो follow कर जाएगा अगर नहीं आता है तो यह follow नहीं करेगा जो की हमें पता है कि follow नहीं करने वाला तो check कर लेते हैं तो one by five divided by one by six divided by one by seven अबकी बार हमने first two numbers को group कर दिया है तो चलिए देखते हैं पहले इन दोनों को solve कर लेते हैं तो यह six by one हो जाएगा divided by one by seven तो यहां से हमने जब इसको solve किया तो यह आया six by five will be divided by one by seven and six by five into seven by one तो seven six are forty two divided by five and these two are not same यह क्या है बच्चे same नहीं है six by thirty five is not equals to forty two by five ठीक है तो यह same नहीं है तो this proves that associative law does not hold true for division यह चीज़ प्रूव करती है कि जो associative law होता है वो division के लिए true नहीं होता है ठीक है बच्चे I hope आप सभी को यह चीज़ clear होगी होगी ठीक है बहुत simple और easy question थे बहुत simple और easy properties थी अब simply हम in course एक summary type में कर लेते हैं summarize कर लेते हैं कि कौन कौन सी चीज़े जो है वो show कर रही है और नहीं कर रही तो basically अगर हम बात करें हमने तीन properties discuss की है under division और तीनों में से कोई भी property show नहीं करती है कोई भी property hold नहीं होती है true under division division के under कोई भी property true नहीं होती है सभी fail हो रही है ठीक है तो simple division में कोई property follow नहीं करती ठीक है बच्चे अब बात करते हैं last class में मैंने आपको एक fun question दिया था fun type question जिसमें मैंने आपको बोला था कि suppose एक आपके पास 30 inches का suppose यह 30 inches का एक ribbon है ठीक है 30 inches ribbon है और इसको आपको snip करना है बच्चे snip means cut करना है in equal parts तो equal parts कितने है one centimeter के parts होने चीए ठीक है one part one centimeter का होना चीए तो बच्चे इसमें आपको कितने cuts लगाने पड़ेंगे तो simple सी चीज है I hope आप सभी ने try तो जरूर किया होगा कि क्या question है क्या answer आएगा इसका तो देखिए बच्चे इसको मैं थोड़ा easy way में समझा देती हूँ suppose अगर आपके पास एक five centimeter की ribbon है और उसको आपको cut करना है into one centimeter equal parts में ठीक है one centimeter equal parts में तो आप कितने cuts लगाएंगे बच्चे देखिए one two three and four अब count कीजिए one part two part three part four part five part देखिए one two three यहां तक तो ठीक है three parts हो गए है लेकिन जो last part होता है बच्चे उसमें single हमें single cut लगाना होता है single cut से दो part मिल जाते हैं तो इसलिए जितने parts आपको करने मीन जितना centimeter का वो दिया हूँ है और कितने parts में डिवाइड करना है यह देखना है अगर one centimeter का parts में डिवाइड करने हैं अगर इस तर्टी inches के ribbon को आपको each मतलब one inch के piece में अगर आपको इसको डिवाइड कर रहा है तो simply आपको you have to snip 29 cuts आपको 29 cuts लगाने पड़ेंगे जितना आपको length दिया है उससे एक कम ठीक है तो यह simple एक fun facts में था question जो कि मैंने आपको पहले दिया था अब एक question और कर लेते हैं ठीक है तो simply आप मुझे बताईए कि how many days some months have 31 days ठीक है question है some months have 31 days कुछ months में 31 days होते हैं तो how many days how many months how many months have 28 days to 28 days कितने months में होंगे तो यह है homework कल के लिए तो कल तक आप सोचके रखिएगा बच्चे कि अगर हर month में हर months में तो 31 days नहीं होते हैं कुछ months में 31 days होते हैं तो 28 days कितने months में होंगे तो यह कल के कल हम discuss करेंगे इस question को अब आगे move करते हैं आगे आते हैं हमारे कुछ questions तो first question आ रहा है बच्चे यहां पर simplify simplify करना है आपको 4 by 9 divided by 5 by 12 तो कैसे करेंगे बच्चे 4 by 9 divide का sign change होगा multiply में यह हो गया 12 by 5 cancel हो गया यहां से 3 4s are 12, 3 3s are 9, 4 4s are 16 and 3 5s are 15 तो 16 by 15 is the final answer simple एक question बच्चे इसमें इस type से भी बनता है that show that show करना है आपको बच्चे that minus 7 by 24 divided by 3 by minus 8 is not equals to 3 by minus 8 divided by minus 7 by 24 means commutative law है यह जो की follow नहीं करता division को और वही आपको prove करना है तो बच्चे जो prove वाले questions होते हैं उसमें simply हमें सारे equal लेके नहीं चलने होते हैं आप क्या करोगे दिखिए यह आपकी एक साइड है यह दूसरी साइड है तो इसको बोलेंगे हम LHS और इसको बोलेंगे हम RHS तो simply आप लिखिए take LHS LHS ले लीजिए पहले minus 7 by 24 divided by 3 by minus 8 और इसको आपने solve किया minus 7 by 24 into minus 8 by 3 तो यह 8 बन्जा 8 and 8 3s are 24 तो यह आपका answer आया बचे यहां से minus से minus cancel प्लस हो जाएगा 7 बन्जा 7 and 3 3s are 9 7 by 9 आया यहां पे answer अगर हम बात करें RHS की तो take RHS RHS हमने लिया बचे RHS क्या है हमारे पास 3 by minus 8 divided by minus 7 by 24 तो 3 by minus 3 by 8 into minus 24 by 7 तो यहां से हमने इसको किया तो 8 बन्जा 8 8 3s are 24 minus से minus cancelled and 3 3s are 9 by 7 ठीके बचे और यहां पर LHS जो है is not equals to RHS आ रहा है जो की already given है तो यहां पर simply हम इसको क्या लिख देंगे hands proved तो यह prove हो गया कोशन तो कुछ कोशन आपके इस type के भी आते हैं चलिए अब एक बहुत अच्छा सा कोशन कर लेते हैं simple कोशन है बचे ठीक है एक कोशन देखते हैं चलिए आपको value find करनी है question is find the value of find the value of value आपको find करनी है 3 by 4 divided by 7 by 4 divided by 9 by 4 and it is divided by 4 by 6 तो आपको value बतानी है इसकी simple evaluate करना है इसको solve करना है simplify करना है ठीक है तो हमने question लिख लिया 3 by 4 divided by 7 by 4 divided by 9 by 4 divided by 4 by 6 तो according to bodmas law bodmas rule के according सबसे पहले हम solve करेंगे बच्चे bracket जो की ये वाला bracket है और बाकी चीज़े as it is लिख देंगे ठीक है तो यहाँ पे जब हमने इसको solve किया तो 7 by 4 into 4 by 9 हो जाएगा ठीक है और बाकी चीज़े ऐसे ही लिख दी हमने 4 से 4 cancel तो 3 by 4 divided by 7 by 9 it will divide by 4 by 6 तो यहाँ पे जब हमने इसको solve किया तो into 9 by 7 हो जाएगा ये तो यहाँ से हमारे पास आया ये number आप इसको ऐसे भी कर सकते हो कि इसको आप पूरा एक number मान सकते हो और इसको भी reciprocate कर सकते हो तो 3, 9 जा हो गया 27 and 27 into 6 हो गया है बच्चे 6, 7 जा 42 carry 4, 6, 2 जा 12 and 4, 16 तो यह आगया 162 नहीं cancel हो रहा है यहाँ पे बच्चे यह 4 और 6 cancel हो रहा है देखे 4, 6 cancel हो गया 2, 3 जा 6, 2, 2 जा 4 तो 3, 3 जा 9, 9, 9 जा 81 by 4, 2 जा 8 and 8, 7 जा 56 तो 87 by 56 जो होगा वो final answer होगा ठीके चलिए तो इस type के question आते हैं आपके evaluation के लिए चलिए एक question और लेते हैं फटा फट से देखे कोशन है Mrs. Verma Mrs. Verma Bakes Small Apple Tarts ठीक है? छोटे छोटे Apple Tarts बनाए हैं मीज कपकेक बनाए हैं ठीक है? She uses She uses 3 by 4 of an apple for one apple tart One apple tart के लिए वो कितने apple यूज करती है? एक apple का 3 by 4 यूज करती है ठीक है? And she has And she has 30 apples और कितने apples हैं उनके पास? 30 apples है Then how many tarts How many tarts Can she bake? Can she bake? तो वो कितने tarts बेक कर लेंगी? तो ये है बच्चे आपके लिए homework question आपको homework में try करना है ये question और ये question number one और एक और question है आपके लिए homework के लिए Then find the value Find the value of Value find करनी है बच्चे आपको 3 by 7 into 5 by 7 divided by bracket start 5 by 6 divided by 4 by 6 तो ये दो question है बच्चे आपके homework के लिए जो मैं कल की class में आप से discuss करूँगी और ये simple question है देखें, मैं आपको समझा देती हूं question दूसरे वाले question में तो कुछ नहीं है समझाने वाला simple हमें evaluate करना है value find करनी है जैसे कि अभी हमने previous question में की थी और पहले वाले question में कि simple she uses 3 by 4th of an apple for one apple tart one apple tart के लिए वो कितने apple यूज करती है one apple tart के लिए she uses 3 by 4th of an apple of one apple ठीक है और उसके पास कितने apples हैं, total 30 apples हैं तो total कितने tart, कितने cakes वो बेक कर लेंगी तो देखें, हर apple में से one by four, one by four apple बच रहा है तो जब 4 apples में से 4 apples में से उन्होंने bake कर लिया, तो 4 apples, sorry, 4 apples नी 3 apples में से जब उन्होंने bake कर लिया तो 3 apples में से आपके पास एक tart और बन जाएगा, मतलब 3 apples से आप 4 tart बना सकते हैं ठीक है, तो इसी तरीके से सोचके ये करना है, division का question है, proper आप करके देखिए, और कल हम इस question को discuss करेंगे, आज के लिए बस इतना ही, तो बचे आपकी इस class जब ये खतम होगी, तो उसके बाद आपकी screen पर एक poll आएगा, जिसमें आपको बताना होता है, rate करना होता है class को, कि class आपको कैसी लगी, कितना समझ में आया, तो प्लीज आप उस poll को लीजिए और उसमें rating दीजिए class की, आज हम यहीं तक खतम करते हैं, आज के लिए बस इतना ही, thank you, कल सेम इसी time पर हम मिलेंगे, have a great day, thank you.